क्या कान्हा भी राधा बनता है? उसे भी गोपी बनाते हैं क्या? वो नथ थोड़ी ना पहनता है। चोटी ये कान्हा जी के लिए थोड़ी ना है। जय श्री कृष्णा, Radhe radhe, कैसे हो कन्हैया के लाडलो? तो अब आ रहा है राधा अष्टमी का त्यौहार और हमारी राधिका प्यारी अब सजने वाली हैं, अब उनका जन्म होने वाला है। तो ये वीडियो उनके लिए है जिनके घर में किशोरी जी नहीं हैं, जिनके घर में गोपाल जी हैं और उन्हें लगता है कि गोपाल जी की सेवा कैसे करें राधा अष्टमी पर। तो ये देख रहे हैं आप मेरे कान्हा हैं ये और मेरे कान्हा सात साल तक राधा ही बनता रहा और राधा भाव में ही उसकी सेवा हुई है मेरे कन्हैया की। और जब से किशोरी जी मेरे घर में पधारी हैं उसके बाद से मेरा कन्हैया कभी राधा नहीं बना, सिर्फ राधा अष्टमी के दिन ही राधा बनता है मेरा कान्हा। तो ये मेरे कान्हा जी की वीडियो है जिसमें मेरे गोपाल किशोरी जी बना हुआ है, गोपी रूप धारण हुआ है। और अगर ऐसा लगता है कि आपको कि क्या गोपाल जी को किशोरी जी बनाना चाहिए, तो मैं आपको प्रूफ भी दे देती हूँ। गूगल पे जाइए, सर्च कीजिए बिहारी जी का गोपी श्रृंगार और हमारे बांके बिहारी जो सबसे एक हैं, मतलब उनके जैसा कोई है ही नहीं, वो ही वो खुद राधा अष्टमी के दिन किशोरी जी रूप का धारण करते हैं, गोपी बनते हैं, चुन्नी ओढ़ते हैं, नथ लगाते हैं, मटकी पकड़ते हैं, पूरा गोपी बनते हैं। और आप हमारे शास्त्रों में भी देखेंगे तो हमारी किशोरी जी ने खुद ने अपने गोपाल को राधा बनाया था कि भाई तुम राधा बन के तो देखो। हैं तो उसी खुशी में और राधा अष्टमी की खुशी में गोपाल जी को किशोरी जी बनाया जाता है। उस दिन किशोरी जी को नथ, चोटी, पायल और वो भी घुंघरू वाली ताकि बजती रहे, कमरबंद वगैरह सब कुछ यूज़ होगा, चंद्रिका, टीका सब कुछ। और वही जैसे लिपस्टिक वगैरह भी लगाई जाएगी अगर कोई यूज़ नहीं करते हैं तो मैं उनके लिए भी बता रही हूँ। तो राधा अष्टमी का त्यौहार कैसे मनाना है? राधा अष्टमी का त्यौहार ऐसे मनेगा कि जो हमारी किशोरी जी हैं उनका जन्म सुबह हुआ था, रात्रि में हमारे गोपाल जी का जन्म हुआ था, तो अपन बारह बजे तक रुकते हैं। किशोरी जी जो हैं वो उत्पन्न हुई थी कमल के पुष्प पे नदी में मिली थी वृषभानु जी को, और इस वजह से उनका जो जन्मोत्सव है वो सुबह मनाया जाता है राधा जी का। तो इसलिए हमारे गोपाल जी को किशोरी जी आप बनाएं, सुबह बनाएं, उनको अच्छे से राधा बनाएं, अच्छे से चोटी लगाएं, चोटी अच्छे से लगा के उनको सुंदर सुंदर तैयार करें, लड़की का रूप दें, गोपी का रूप दें। और बड़ी मुश्किल से रूप आएगा। आप ऐसे डेली आप श्रृंगार करेंगे, लेकिन गो राधा अष्टमी के दिन आपके कन्हैया जी खुद आगे से कहेंगे, आपके मन में डालेंगे कि भाई मुझे आज राधा जी का, राधा जी बनाओ, मुझे गोपी बनाओ, तो ऐसा रहेगा। तो गोपी बनाएं, किशोरी जी बनाएं गोपाल जी को उस दिन। और अष्ट सखियाँ जो होती हैं, उनकी जो आठ सखियाँ होती हैं उनको भी उनके आसपास रखें। अगर राधा जी हैं तो राधा जी के पास रखें, अगर कान्हा हैं तो कान्हा जी के भी पास रखें, क्योंकि उस दिन वो स्वरूप धारण करने वाले हैं किशोरी जी का। और किशोरी जी महारानी हैं और हम आप सब उनके दास हैं और हमारे ठाकुर जी की भी महारानी है किशोरी जी। तो किशोरी जी का श्रृंगार जब ठाकुर जी धारण करते हैं तो अलग से चार चाँद निखर आते हैं। तो ऐसा नहीं है कि ठाकुर जी धारण नहीं करते, सब कहते हैं किशोरी जी का क्यों, लड़की क्यों बनानी है, कान्हा जी को राधा क्यों बनाना है। भाई जन्माष्टमी तो आप ढेर उल्लास से अच्छे से बनाते हैं, तो किशोरी जी का त्यौहार क्यों नहीं? वो तो महारानी है, सबसे बड़ी हैं वो। और इसके बाद किशोरी जी का वैसे फेवरेट कलर ब्लू कलर है, आप ब्लू भी पहना सकते हैं और कोई और भी कलर पहना सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि भाई व्यवस्था नहीं बैठ रही है। तो आप जैसे ये भी बहुत सुंदर लग रही हैं जो हमारे ठाकुर जी धारण कर रहे हैं, आप वीडियो में देख रहे होंगे। तो लाल पहना लीजिए, पीला पहना लीजिए, हालांकि ब्लू कलर उनका फेवरेट है, तो ब्लू कलर का अगर व्यवस्था नहीं हो तो आप कोई और चीज़ भी रख सकते हैं उनके पास में। साथ में जैसे मैंने पिछली वीडियो में भी डाला उनको क्या क्या आवश्यकता है, चुन्नी है, चंद्रिका है, नथ है, बाली है, झुमकी है, दामिनी है, पायल है, घुंघरू है और चोटी जी हैं, ऐसा सब रखें आप। और किशोरी जी कमल में उत्पन्न हुई थी तो कमल का पुष्प आप ले सकते हैं या फिर कमल की माला ले सकते हैं, कमल की पिछवाई ले सकते हैं, कमल का छापा, जो भी हो वो सब आप ले सकते हैं। और जहाँ भी ठाकुर ठकुरानी को बिठाएं या आप ठाकुर जी को ठकुरानी बना के बिठाएं तो वहाँ पर पहले पीला हल्दी का लेप ज़रूर करें, क्योंकि हमारी साक्षात लक्ष्मी मैया है जो हमारे घर में विराजमान हो रही हैं या आ रही हैं, उत्पन्न हो रही हैं। और लाली का जन्म बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है, इसे हल्के में मत लिया करें आप कि ठाकुर जी का तो अच्छे से मना लेते हैं और किशोरी जी का ध्यान भी नहीं रखते हैं, हमारी महारानी हैं। तो आ, कुछ और भी अगर आपके डाउट्स है तो आप लिख सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और बिल्कुल अपनी किशोरी जी बनाएं अपने ठाकुर जी को और देखिएगा आपके ठाकुर जी पे क्या निखार आता है। और देखिए मैंने काला टीका लगाया है, हमारी किशोरी जी बनी, और होठों पे जो बारीक टीका लगा हुआ है मेरे ठाकुर के, अत्यधिक मनमोहक लग रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा, ताकि सब अपने गोपाल जी को किशोरी जी बनाएं और हर घर में गोपाल अल, अलग ही उल्लास से खुश हो जाए, ठाकुर जी की सेवा में और चार चांद लग जाएं। जय श्री कृष्णा, Radhe radhe.